जहरीली शराब की आग की आंच जो गोपालगंज से लगी थी और बेतिया होते हुए अब समस्तीपुर पहुंच चुकी है। समस्तीपुर से चार संदिग्धों की संदिग्धों की मौत की खबर आ रही है, जिसमें से दो जो संदिग्धों की मौत हुई है वे दोनों सेना और एक बीएसएफ का जवान है और दोनों छठ की छुट्टी में घर आए हुए थे और कहा जा रहा है कि इन दोनों की मौत भी जहरीली शराब पीने के कारण हुई है। तो अब गोपालगंज, उसके बाद बेतिया और अब समस्तीपुर से चार संदिग्धों की मौत की खबर आ रही है। हालांकि परिवार वालों की तरफ से बार बार इनकार किया जा रहा है कि उन्होंने किसी प्रकार की शराब का सेवन नहीं किया था, लेकिन जिन्होंने पोस्टमार्टम किया है उन पोस्टमार्टम करने वाले कर्मियों का कहना है कि जिन लोगों का पोस्टमार्टम किया गया है उन्होंने शराब का सेवन किया था। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। जहरीली शराब को लेकर पूरे राज्य में लगातार बवाल मचा हुआ है, लगातार राजनीतिक हमले हो रहे हैं, पक्ष विपक्ष पर आरोप लगा रहा है तो विपक्ष पक्ष से सवाल पूछ रहा है। लेकिन इस बीच जो जहरीली शराब की जो आग है वो लगातार अन्य जिलों में फैलती जा रही है। मुजफ्फरपुर से यह जहरीली शराब की जो मौत की खबर है वो शुरू हुई। सबसे पहले मुजफ्फरपुर में मौत होती है, उसके बाद से यह खबर गोपालगंज से आती है, उसके बाद से बेतिया से आती है और अब समस्तीपुर से चार संदिग्धों की मौत की खबर है और कई अन्य गंभीर रूप से बीमार बताए जा रहे हैं। जो लोग गंभीर रूप से बीमार हैं उन्हें अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती कराया जा रहा है, लेकिन सबसे खास बात है कि सभी लोग शराब की बात छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि शराब की बात छुपाने की कोशिश गोपालगंज वाले मामले में भी किया जा रहा था, बेतिया वाले मामले में भी किया जा रहा था और मुजफ्फरपुर में जो कुछ दिन पहले मौत हुई थी उसमें भी की जा रही थी। शराब वाली बात को छुपाने का मकसद सिर्फ इतना होता है कि पुलिस कहीं शराबबंदी कानून के लिए उनके ऊपर कोई कार्रवाई ना करे और इसीलिए जो परिजन है वो शराब की बात को छुपाते हैं। हालांकि इन चार लोगों में से समस्तीपुर में जो मौत हुई है उनमें से दो, एक बीएसएफ का जवान था तो एक सेना का जवान था और दोनों जो जवान थे वे छुट्टी में अपने घर आए हुए थे। इसी छुट्टी में गांव आने के दौरान वे शराब का सेवन करते हैं, जैसा कि अब तक जानकारी आ रही है, और उसके बाद से शराब का सेवन करने के बाद से वे बीमार पड़ने लगते हैं, जिसमें से चार लोगों की मौत हो चुकी है और छह से सात लोग अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती किए गए हैं। समस्तीपुर के एक पटोरी प्रखंड है, उसी के अंतर्गत रुपौली पंचायत आता है, जहां से यह खबर आ रही है। खबर के मुताबिक छह से सात लोग अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती हैं जो कि गंभीर रूप से बीमार पड़ चुके हैं। इसके अलावा चार लोगों की मौत हुई है, जिसके बारे में हमने आपको बताया, जिसमें से दो जो लोगों की मौत हुई है उसमें से एक 27 वर्षीय युवक की भी मौत हुई है जो बीएसएफ में जवान है। इसके अलावा एक और आर्मी के जवान की मौत हुई है। ये दोनों जवान भी छुट्टी में छठ का छठ त्योहार मनाने, छठ पर्व मनाने अपने घर अपने गांव आए हुए थे। खबर के मुताबिक इन सब लोगों ने देसी शराब पी हुई थी। गांव में ही कहीं देसी शराब मिलती है और पुलिस की खबर के मुताबिक भी उन्होंने एक लाख भट्टियों को पकड़ा है जहां देसी शराब तैयार की जा रही थी। लेकिन जब भट्टियां तोड़ी जा चुकी हैं उसके बावजूद भी लगातार बिहार के अलग अलग हिस्सों में शराब मिल रही है और देसी शराब पीकर लोगों की जान जा रही है। और सबसे बड़ी बात है कि बिहार में शराबबंदी कानून लागू है। शराबबंदी को लेकर लगातार मुख्यमंत्री यह बात कह रहे हैं कि कानून को और अधिक सख्त बनाया जाएगा, लेकिन इस बीच मुंगेर के किसी थाने से, मुंगेर कोतवाली का जो थाना है वहां से मात्र 200 गज की दूरी पर कोई युवक सड़क पर लेटकर शराब पीकर हंगामा करता है, जो यह दर्शाता है कि मुख्यमंत्री के कहने का और जो पुलिस प्रशासन है कानून का माफियाओं पर कोई असर नहीं है, माफियाओं के अंदर इस चीज का कोई डर नहीं है। कुल मिलाकर अब गोपालगंज और बेतिया के बाद से समस्तीपुर से इस प्रकार की खबर आ रही है। अन्य कुछ अगर आगे अपडेट आएगी तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल यही जानकारी आ रही है कि छह से सात लोग अलग अलग अस्पतालों में भर्ती किए गए हैं जो गंभीर रूप से बीमार हैं। इसके अलावा चार लोगों की मौत हुई है, जिसमें से एक सेना के जवान है तो एक बीएसएफ के जवान है। इसके अलावा आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे ओम प्रकाश खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।